हम लाते हैं टॉप न्यूज आपके फेवरिट टॉप शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफ्टेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ ट्रॉम्प ने मश्यक वस्ता में अमन का खाब डंप कर दिया अमरीकी सादर ने मगबूजा बेतल मक्जिस को इसराइल का दारल हकूमत तस्लीम कर लिया सिफार्खाना मुंत्किल करने का एलाग अमरीका ने सरस्ट इलफास के बैल्फ को एलामिये से लगाई गई बरतानमी आग पर तेल छड़क दिया मकबूजा बैतल मक्दस को इसराइली अदारल हकूमत तस्लीम करने के खिलाफ औरगन और फलस्तीन में इहतिजाज सौदी अरग, तुर्की अक्वाम मुतहिदा, चीन, बरतानिया और इरान फट पड़े फॉप फ्रांसिस का भी इज़ारे तश्वीश मुतनाज़ बैयान पर रानस अनौला का सिफ़ा नहीं आया, सिफ़ों का तुफ़ा आ गया फीर हमीदुदीन स्यालवी हामी उसमेट मून लीक से ला तालुक इंतखाबात में मुकालिफत का एलान, 10 दिसंबर को फैसलाबाद में जलसे की तैयारिया श्यवाज शरीफ साब और श्यवाज शरीफ साब और रानस अनौला साब कतल आम का फैसला सब की जानिब से हुआ है कंटेनर मेरा 24 आवर्स के लिए तैयार लगे करकुनान भी इसी तरह हर वक्त के लिए तैयार रहे किनारा ढूनती हकूमत के खिलाफ एक और एक और एक जाज़ का इशारा साने मौर्डल साउन रिपोर्ट शेवाज शरीफ और रानस अनौला को मुझरम करार देने के लिए काफी है तैयल उकादरे की कारकुनों को कॉल का इंतिजार करने के हिदायत आज वुकला और कोर कमिटी की मीटिंग तलब इमरान फारू कतल के इस बानी मुतहदा के नाकाबले जमानत वारेंट जारी F.I.E. को 20 दिसंबर तक गरेपतार करके इस्लामबाद की खुसूसी अदालत में पेश करने का हुकुन सान्हाए हवेलियं को एक साल गुजर गया 54 अफराद की मौत तैयारे की तक्नीकी खराबी का नतीज़ा करार जहाद का बाया हिंजिन अचानक बंद हो गया पालेट सवे तमाम अमला बरियो जिमा तीन गहर मुलकी एजिन्सी सी रिपोर्ट के मंदर जाज दुनिया न्यूस पर गहरी भूरी आँखें चमकता चहरा दिल नशी आवास सानह हवेलियां जोने जमशेत के मदाहों को लहूर उला गया एक साल बाद भी हर दिल अजीज शक्सियत के बिछड़ने का गम ताज़ा मेर लंदन लहूर में शेबास चिरिक से मुलाकात बादशाही मस्जद की सेर मजार इकबाल पर भी हाजरी अलहमरा हौल में तकरीब सादिक खान रिवायती रख से लुस्पन्दो सिंद में साफ़ पानी और निकासी आपका केस वजीर आला हाजर अल्ला ने ओदे इंजॉय करने के लिए नहीं खिदमत के लिए दिये हैं चीफ जिस्स के रिमार्क्स 23 दिसम्बर तक रिपोर्ट जमा कराने का हुकम नून लीक के हलके लोड चेडिंग फ्री सिंद बलोचस्तान में 18-18 घंटे बती गाइब नाहेल हकूमत इम्तियाजी सलुक कर रही है खुर्शीच शाब बरस पड़े इमरान खान इस्लामाइजेशन के लिए काम कर रहे हैं सम्यूल हक ने पी टियाज से इताहत का ऐलान कर दिया मुझता मजलिस अमल का शीराजा एकठा होने से पहले ही बिखर गया सीवियू कतल के दूसरी जीपर सवार मुलिम खावर बरनी के तीन कजन्स बाकाइदा गिर अफ़तार वजिर दाखला की मक्तूल दाफिर के घर आमद विशाले सवाब के लिए फाते खानी सीवियू पर दफाए 144 लगाने का फैसला एटियम से अवाम को चूना लगाने वाले अब तक आज़ाद तहकिकात आगे नब बढ़ सकी ट्रांजेक्शन सारफीन ने की या हैकर्स ने तस्दीक कैसे होगी सिसी टीवी कैमरो की मौजूदगी में स्किमिंग डिवाइस की तनसीब पर अमला क्यों सोता रहा कई सवाल खड़े हो गए एटियम मेगा फ्राउड सारफीन के एक करोड बीस लाक रुपए पाकिस्तान चीन और इंडोनेशिया में निकलवाई जाने का इंकिशाफ स्टेट बैंक्स ने तमाम बैंक्स को सिस्टेम अपग्रेडेशन और जदीज कार्ड मुतालिफ कराने की हिदाएट कर दी कराची के बल्दिया टाउन आकर पोश लाकों में वारदाते करने वाली चंदा कराची के सुर्जानी टाउन में तजावजाद के खिलाफ आपरेशन अवाम का के फोर चुरंगी पर इसिजाज मरकजी शहराब बंद पुलिस का मुझाहरीन पर धावा शहर के कतल का इल्जाम उमरकैद काटने के बाद वापस चिन्योट की अदालत ने रानी बीबी को 18 साल बाद बाइज़त बरी कर दिया अमरीके जेलों में खैदियों पर टेजर गंग का इस्तेमाल मामूल बन गया विडियो बंद रियाम पर आ गई हामला खातून पर बद्सरीन तशद्द से बच्चे की मौत एक सोचार अफराद की हलाकत का इंकिशाफ केलिफ़ॉनिया की जिंगलाद में लगी आग अब तक बेकाबू डेर सौ घर राख एक शक्स हलाग 27,000 शहरियों की नकले मकानी एमर्जनसी नाफिस अबर अमरीकी सदर ने मुस्लमानों के खिलाफ एलाने जंग कर दिया है टरंप ने मकबूजा बैतल मकदस को इसराईल का दारल हकूमत तस्लीम कर लिया अमरीकी सदर ने अपना सफारत खाना मकबूजा बैतल मकदस मुन्तकिल करने का भी ऐलान किया अम की कोशिशें जारी रहेंगी आग लगा कर टरंप ने फिर वही रागालाब दिया पूरी दुनिया के अम को आग में जोंकने का एकदाम अमरीकी सदर ने मुस्लमानों के खिलाफ एलाने जंग कर दिया वो यूँ के टरंप ने मकबूजा बैतल मकदस को इसराईल का दारल हकूमत तस्लीम कर लिया है और अपने इस एक्ट पर वो बिल्कुल पशेमान नहीं है उनका ये कहना है कि अमन की कोशिश ऐसे जारी रहेगी अमरीकी सदर डानल्ड टरंप ने गुजशता साल सदारती नतखबात की मुहिम के दौरान कहा था कि वो बेनल अक्वामी कन्वेंशन से इनहिराफ करते हुए इसराईल में अमरीकी सफारतखारे को तलवीब से यरोशलम मुंतकिल करेंगे उनका ये कहना था कि वो जैसे ही सदर मुंतखब हुए वो इस बात का ऐलान करेंगे लेकिन यकुम जून को सदर ट्रंप ने अपने पेश्रोह की तरह यरोशलम एमबस्टी एक नाइटी नाइटी फाइफ पर दिस्तख़त करके इसे छह माह के लिए मौखर कर दिया था इस वत का उनने इंटकाब किया है और पूरी दुनिया पर इस हावाले से सक्त रद्यमल पाया जा रहा है प् fulfil जून पर दिस्तषि पर दिस्तख़त बात दुनुला था बहरा है therefore I have determined that it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. well previous presidents have made this a major campaign इस अच्छ जो एकमाद साचाने साचाने स्याली विर्णे इस श्यानिटे साथ कि अपने अपर सब्सक्राइब अपर। अमरीकी अक्ड़काव ने मुस्ते मुमाले को एक और जक्म दे दिया, ये कहना है व। वज़िए खारजा खाजाशाजाशा आसिफ का जो ये भी कहते हैं, कि अमरीकी अक्ड़ाम टो रियास्टतों का हल दफन हो जाएगा। तर्जमान वजीर राइजम हाउस का कहना है कि ऐसे अग्दामात आल्में कोष्माने के खिलाफ औरजी है। पाकिस्तान फलस्तिनीयों के साथ इजार यग जहती करता है। फलस्तिन को आजाच और मजबूत र्यासत का दर्जह दिया जाय। तर्जमान वजिर आजम हाउस का ये कहना है पाकिस्तान ने अमरीकी सफार्थ खाने की मुन्तकली पर तश्वीश का इज़ार कर दिया है अमरीकी एकदाम से खिते में कशीद की बड़ेगी आलमी रद्धियमल भी ऐसा ही सामने आ रहा है 9 दिसंबर को अरब लीग और 13 को आईजी का इजलास सलब कर लिया गया है अत्वाम में मुतहिदा चीन, बरतानिया, साओधी अरब और एरान इस फैसले पर फट पड़े हैं जबके पूप फ्रांसिस ने भी तश्वीश का इज़ार किया है और फलस्तीन में डॉनल्ड ट्रम्प की तसावी नजरे आतिश की गए है जैसे ही ये फामूला सामने आया और इस पर डॉनल्ड ट्रम्प ने अपने अमल का इज़ार किया तो फलस्तीन में इहतिजाश चुरू हुआ आलमी बरादरी की जानब से रद्धे अमल दिया गया और तश्वीश का इज़ार किया गया जिसको खातिर में नाल आते हुए सदर डॉनल्ड ट्रम्प ने ये ऐलान कर दिया 9 दिसंबर को आप इसके बाद अरब लीग और तेरा को आईसी का इज़ास तलब कर लिया गया है अमरिकी सदर जानल्ड ट्रम्प के मगबूजा बैतल मकदिस को इसराइल का तारल हकुमत तस्लीम करने पर आलमी रहनुमा भी बोल पड़े अर्दन की कोवी इसेमली के हंगामी इजलास में इसराइल के साथ मोहिदा मनसूख करने पर जोर दिया गया अरकान इसेमली ने अमरीकी सिफारत खाने के बाहर मुझारा भी किया सौदी शाथ सल्मान ने कहा के फैसले से दुनिया भर के मुसल्मानों में इश्टाल पैदा होगा तुर्क सदर तैयब अर्दवान ने मामले पर गोर के लिए 13 दिसंबर को OIC इजलास इस्तंबोल में बुलाने की दावत दे दी फलस्तिनी सदर महमूद अबास ने खबरदार किया ऐसे फैसले के नताइज आलमी अम्न के लिए संगीन हो सकते हैं इरानी सदर हसन रुहानी ने ऐलान को मुसल्म दुनिया के खिलाफ एक नया मनसूबा करार दिया है पॉप फ्रांसिस ने कहा है कि मुकद्स जमीन के मामले पर तमाम लोगों के हकूप को तसलीम किया जाए अक्वाम मुतहिदा ने बैतलमक्दिस के मस्तक्मिल का फैसला इस्राइल औ फलस्तिनियों के दर्मयान मुजाकरात के जरीए करने पर जोर दिया चीन ने मगुजा बैतलमक्दिस पर अमरीकी एगदाम से कशीदगी बढ़ने की तश्वीश जाहर की बरतानवी वजीर आजम टिरीजा में बैतलमक्दिस की हैसित मुजाकरात के जरीए तैकरने पर जोर दिया अमरीकी फैसले के खिलाफ मगर्बी किनारे में फलस्तीनी शहरियों ने सदर टृम्प की तसावीर जला दी आलमी बरादरी की शदीद मुखार्फत के बावजूद अमरीकी सदर की हड़धर्मी बरकरार है तो किस्सा मुक्तसर अमरीकी सदर टृम्प ने यरुशलम को इसराईल का दाल हुकमत करार दे दिया है इसी मौमले का बारीक बीनी से जाइजा लेने के लिए बात करते हैं तज्याकार डॉक्टर हरसन असकरी साब से डॉक्टर साब ये बताईएगा इस दुखती रख को चेड़ने का मकसद क्या है और इसलामी दुनिया पर इसके क्या असराथ होंगे देखे सदर टृम्प जो है वो बहुत से कंट्रोवर्शल फैसले करते रहे हैं और ये जो फैसला है ये सबसे जदा कंट्रोवर्शल है उसकी वज़ा से वो एक महदूद से लॉबी में तो मखुलर हुए है अपने मुल्क के अंदर यानि अमरीका के अंदर लेकिन मखरिबी दुनिया में भी वो आइसलेट हुए है तो कोई भी मखरिबी मुल्क कोई भी यूर्पी मुल्क जो है इस किसम की पॉलिसी को फालो नहीं करेगा जहां तक मुसलिम मुमालिक का तालुक है वहां से रियक्शन तो हमें एक जैसा ही नजर आ रहा है प्रवोकेशन भी समझा जा रहा है तीसरी इंतिफादा भी वहां पर श्यूरू हो सकती है आपको लगता है इसकी पहले से तैयारी कर रही है की होकि इसराइल और अमरीका ने? जो पैसे उन्होंने अमरीका में रखे होते हैं आरब मॉमालिक ने या जो हाल ही में जिस साओधी अरेबिया ने असला खरीदने का एक बहुत बड़ा एग्रिमेंट अमरीका के साथ किया है और उसके इलावा बहुत करीबी तालुकात इस्टेबिश किये हैं क्राउन प्रिंस मॉम्मद ने अमरीका से तोल की सिंकिंग ये है कि ये रिलेशन्शिप वक्ती तोर पे तो रुक जाएगा लेकिन फरक कोई नहीं पड़ेगा अब अरब मुलकों पे है कि वो किस तरह अमरीका पे फाइनेशल प्रेशर बिल्ड कर सकते हैं अगर तो इन्हों ने इकटे होकर अमरीका पे फाइनेशल प्रेशर बिल्ड किया तब तो कुछ निताइज आएंगे वरना दो जार महीने में बबात एज यूजिल उसी तरह चलती रहे अचाए कटे होने के कितने परसेंट चांसे से ये भी प्रफेसर साब बताइएगा लेकिन जो ये फैसला किया गया है ये बर्फोफ और मुहीत अमरीकी पॉलिसी और बेनल अकौमी तफाकराय के मनाफी है अब तक जितने अमेरिकन प्रेजिडन्स से वो इसको डिले करते आ 2017 तक और डानल्स ट्राम्प चुके शोरत रखते हैं कंट्रोवर्शल फैसले करने की और एक महदूद फ्रेमवर्क में आपरेट करते हैं तो इन्हों ने इसलिए ये फैसला किया है जिसकी मुखालफत आपको अमरीका के अंदर भी मिलेगी क्योंके वो ये समझते हैं कि इस से एक बहुत बड़ी दुनिया में अमरीका आइसोलेट हो जाता है क्योंके अमरीका को कोई यूर्बी मुल्क इस पॉइंट पे फॉलू नहीं करेगा लेकिन अब आप क्या देख रहे हैं मश्यक वुस्ता की सुरुतिहाल आपको लगता है इस फैसले के बाद तब्दील हो सकती है क्योंके हमास ने अभी वार्निंग जारी कर दी है कि दोजब के तरवाजे खोल दी है डॉनल्ड टरॉम्प ने ये फैसला करके अब आप हमें देखना देखना ये है कि इस सिसले में किस हद तक अमरीका पे प्रेशर बिल्ड किया जा सकता है हमास ठीक है एक प्रोटेस्ट एड वाईलिजिस्म का प्रोटेस्ट जो है वेस्ट बेंक में और गजज़ा के अंदर हम उमीद कर रहे हैं और ये भी इन्मीद कर रहे हैं कि खासकर गजा के आगे से इसराइल पे कुछ फितना वसाद पैदा होगा चगड़े पैदा होंगे लेकिन जब तक अगली तोर पर हरव मुमाले के कटे हो कोई कारवाई नहीं करते और जैसा मैंने पहले कहा कि जब तक गेर मुमालिक अमरीका पे इक्तसादी प्रेशर बिल्ड नहीं करेंगे मिलके उस वक्त तक कोई खास चेंज नहीं आएगी सुरत अहल में बहुत शुक्रिया हसन असकरी सहब आपका झाल झाल झाल